अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn about how to create videos and GIFs in Photoshop. तो उसके लिए एक इमेज डाउनलोड की गई है अनस्प्लैश से। तो इस इमेज के साथ हम प्ले करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इसको जिफ्स में कन्वर्ट किया जा सकता है या इसकी वीडियोस बनाई जा सकती हैं। ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारा जो गोल है वो ये है कि जैसे जैसे कुछ सेकंड्स गुज़रते जाएंगे इस पूरी इमेज की जो ह्यू है, जो कलर्स हैं, वो स्विच करते जाएंगे। ठीक है, ये कलर्स डिफरेंट कलर्स में कन्वर्ट होते जाएंगे ऑन एवरी सेकंड। तो उसके लिए जी हम लोग लेयर्स में देख लेते हैं कि हमारे पास क्या लेयर है। इसका मैं लॉक यहाँ से ख़त्म कर लेता हूँ। तो इसको लेयर ज़ीरो का नाम दे रहे हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट है। इसके बाद मैं यहाँ से विंडोज़ में जा रहा हूँ और विंडोज़ में जाके मैं टाइमलाइन ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, तो टाइमलाइन मैंने ओपन कर ली, इस लेयर को यहाँ से क्लोज़ कर लेते हैं। इसके बाद जी यहाँ पे लिखा हुआ है create frame animation. By default हो सकता है आपके सामने क्रिएट वीडियो टाइमलाइन लिखा हो, तो इसको आप कन्वर्ट कर लें फ्रेम एनिमेशंस के अंदर। ठीक है, तो हम यहाँ पर डिफरेंट फ्रेम्स बनाएंगे और हर फ्रेम की ह्यू को चेंज करेंगे अपनी एडजस्टमेंट लेयर को यूज़ करते हुए, और उसके बाद आप उसको वीडियो एज अ वीडियो भी सेव कर सकते हैं और उसको as a G I F GIFs के तौर पे भी सेव कर सकते हैं। ठीक है जी। इसके बाद जी Create Frame Animation यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और एक फ्रेम ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गया है जो लेयर ज़ीरो हमारी थी लेयर्स पैनल के अंदर। ठीक है जी। इसके बाद यहाँ से हम एक नई लेयर जनरेट करते हैं, एक नया फ्रेम जनरेट करते हैं। इसने इसी फ्रेम को डुप्लीकेट किया और इस फ्रेम के ऊपर जाके हम लेयर्स के अंदर यहाँ से एडजस्टमेंट लेयर्स को ओपन करते हैं और ह्यू सैचुरेशन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। ठीक है, और यहाँ से इसकी जो ह्यू है उसको हम शिफ्ट कर देते हैं ट्वेंटी पॉइंट्स। ठीक है जी। तो यहाँ पे देखें जी दोनों में क्या डिफरेंस है। फॉर एग्जांपल मैं फ्रेम वन पे हूँ, यहाँ पे कलर्स देखें और यहाँ पे कलर्स को देखें। ठीक है, तो दोनों के कलर्स में डिफरेंस है। इसके बाद बिल्कुल ऐसे ही हम यहाँ से फ्रेम्स को डुप्लीकेट करते जाएंगे। अब मैं इस फ्रेम को डुप्लीकेट करूँगा और लेयर्स में जाके मैं एक और hue saturation adjustment layer create करता हूँ और इसको 40 पॉइंट्स शिफ्ट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ से हम इसको दोबारा से डुप्लीकेट करते हैं और लेयर्स में जाके एक और एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट करते हैं दैट इज़ ह्यू सैचुरेशन, और इसको 40 की जगह पे 60 कर देते हैं। ठीक है जी। तो अगर मैं लेयर्स को ओपन कर लूँ और मैं यहाँ से इस वक्त जो मेरा फ्रेम सेलेक्टेड है that is the frame number 4, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी सारी की सारी लेयर्स विजिबल हैं। तो अगर मैं फ्रेम 1 पे क्लिक करूँ तो ये सारी hue saturation adjustment layers hide कर दी इसने। सेकंड पे जाता हूँ तो एक यहाँ से उसने व्यू की है, फिर सेकंड व्यू की है और अब थर्ड व्यू की है। ठीक है जी। तो बिल्कुल ऐसे ही मैं यहाँ से, अ, फ्रेम्स को डुप्लीकेट करता जाऊँगा और यहाँ से ह्यू सैचुरेशन की जो एडजस्टमेंट लेयर्स हैं वो क्रिएट करता जाऊँगा और उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आते हैं। तो जी यहाँ पे 12 फ्रेम्स जनरेट कर दिए गए हैं और सब, अ, फ्रेम्स के ऊपर एक ह्यू सैचुरेशन की लेयर अप्लाइड है। तो इसके बाद मैं यहाँ से मेन्यू के बटन में जा रहा हूँ, सेलेक्ट ऑल फ्रेम्स करता हूँ और इन सारे फ्रेम्स को डुप्लीकेट कर लेते हैं। ठीक है, तो हमारे पास 12 की जगह पे 24 फ्रेम्स हो गए। अगर आप दोबारा से डुप्लीकेट करना चाह रहे हैं तो, अ, यहाँ से दोबारा इस मेन्यू में जाते हैं, सेलेक्ट ऑल फ्रेम्स करते हैं और इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं। So now we have 48 frames. ठीक है, तो प्ले करने से पहले इनका टाइम सेट कर लेते हैं। तो टाइम बजाय कि हम हर इंडिविजुअल फ्रेम का जाके सेट करें, तो मैं यहाँ से जाके सेलेक्ट ऑल फ्रेम्स कर लेता हूँ और सिर्फ और सिर्फ एक फ्रेम का यहाँ से टाइम चूज़ कर लेता हूँ and that is going to be 0.5, या अगर आप कोई कस्टम, अ, टाइम देना चाहते हैं तो आप यहाँ से दे सकते हैं। तो इस टाइम का मकसद ये है कि हर फ्रेम के ऊपर ये 0.5 सेकेंड स्टे करेगा और उसके बाद नेक्स्ट फ्रेम पे मूव करेगा। अगर आप इसको यहाँ से प्ले करें तो आपको हर फ्रेम के ऊपर एक डिफरेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। ठीक है जी, इसको यहाँ से स्टॉप करते हैं और मैं यहाँ से फ़ाइल में जा रहा हूँ और फ़ाइल में जाके एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट में जाके रेंडर वीडियो। ठीक है, पहले इस वीडियो रेंडर करके देखते हैं, उसके बाद इसको, अ, एज अ GIF के तौर पे भी सेव करते हैं। अ, तो यहाँ से आप डिफरेंट सेटिंग्स चूज़ कर सकते हैं, सेलेक्ट फोल्डर करें जहाँ पे आप इसको सेव करना चाहते हैं। अ, तो यहाँ से हम एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं, that is going to be video GIF animation, और यहाँ पे इस फाइल को सेव कर लेते हैं। ठीक है, इसको रेंडर करते हैं और उसके बाद इसको प्ले करके देखते हैं।
ठीक है जी, तो वीडियो एक्सपोर्ट हो गई है। हम जाते हैं जी डेस्कटॉप पे और यहाँ पे video animation के अंदर और लेट्स प्ले द वीडियो जी। सो वीडियो ओपन हो गई है, ये 24 सेकंड्स की बनी है and let's play the video. So हर 0.5 सेकंड्स के बाद एक फ्रेम शिफ्ट हो रहा है एंड देयर आर 48 फ्रेम्स जो कि हमने सेट किए हैं। और इस तरह से आप वीडियोस बना सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इसको एज अ GIF के तौर पे कैसे सेव किया जा सकता है। अ, तो मैं यहाँ से जी दोबारा photoshop के अंदर आता हूँ और फाइल में जाके इसको सेव एज़ करते हैं। ठीक है जी, दोबारा video animation के अंदर आते हैं, photoshop की जगह पे हम इसको यहाँ पे GIF सेट करते हैं। इसको मैं सेव करता हूँ। It was taking too much long. दोबारा से जी मैं फ़ाइल में जाता हूँ, इसको सेव एज़ करता हूँ। दोबारा से जी it is taking too long. यहाँ से हम अपने कुछ फ्रेम्स कम कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ से फ्रेम्स को सेलेक्ट किया, इस मेन्यू ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ से करते हैं जी डिलीट फ्रेम्स। ठीक है, और मे बी फ्रेम ज़्यादा होने की वजह से it is taking too long. तो दोबारा सेव एज़ में जाते हैं और यहाँ से जाके GIF को सेव करते हैं। ठीक है जी, तो हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ रही हैं, तो जो बाय डिफ़ॉल्ट है हम उसी के साथ जाएंगे। इसको यहाँ से जाके ओके प्रेस करते हैं और the GIF has been saved. जो लोकेशन हमने सेट की थी, यहाँ से अपने डेस्कटॉप पे जाते हैं और इस GIF को ब्राउज़र के अंदर ओपन करके देखते हैं। So let's open the file inside the browser. ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फ्रेम्स हमने सेट किए थे, जो ह्यू सैचुरेशन सेट की थी हर फ्रेम के लिए, तो ब्राउज़र के अंदर हम उसको चेंज होता हुआ देख सकते हैं। तो अगर आपके पास विंडोज़ 7 है, अगर आप विंडोज़ 7 के अंदर GIFs ओपन करते हैं, तो अगर फॉर एग्जांपल मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ तो इस वक्त मैक ओएस के अंदर ये मुझे कुछ इस तरह से फ्रेम्स दिखा रहा है। सो ऑटोमेटिकली ये उसको प्ले नहीं कर रहा। आ, लेकिन विंडोज़ 10 के अंदर जो नए फीचर्स हैं उसमें आप जब GIF को ओपन करेंगे डबल क्लिक करके, तो आपको जो विंडोज़ इमेज व्यूअर होता है उसके अंदर ही GIF को प्ले करके दिखाएगा। अगर विंडोज़ व्यूअर के अंदर प्ले नहीं करके दिखाता, फिर आप इसको ब्राउज़र में ओपन करके अपने रिजल्ट्स को देख सकते हैं। ठीक है जी, So this is how you can create the GIF और अपने फ्रेम्स को किस तरह से आप सेट कर सकते हैं। तो आप कोई भी इमेज अनस्प्लैश से उठाएं जो कि कलरफुल हो और यहाँ पे डिफरेंट ह्यूज़ को सेट करें और उसके बाद अपनी फ़ाइल्स को सेव करके देखें और उसको अपने सोशल मीडिया पे भी शेयर करें। So see you in the next lesson. Thank you so much.